नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra solution पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने आधार कार्ड में अपना नाम, अपना address और अपने डेट ऑफ बर्थ और यहां तक कि आप उसमें लैंग्वेज भी ऑनलाइन चेंज कर सकते हो। तो किस प्रकार से चेंज करना है अपने डेट ऑफ बर्थ में, अपने नाम में या अपने address में, तो ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। दोस्तों, यदि आपको video pasand aa जाता है तो video को like और शेयर ज़रूर कर देना और इसके साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी जरूर लिखना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। इसी के साथ में दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके यहाँ पर जो बेल आइकन आ रहा है इसको दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लें। दोस्तों, इसको ऑन करने से आपको क्या फ़ायदा होगा कि मैं जैसे ही इस YouTube channel के ऊपर कोई भी वीडियो डालूंगा तो उसकी तुरंत जानकारी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जी हाँ दोस्तों, अब आप अपने आधार कार्ड में अपनी डेट ऑफ बर्थ भी चेंज कर सकते हो। पहले डेट ऑफ बर्थ चेंज नहीं होती थी, अब मैं आपको डेट ऑफ बर्थ चेंज करने का तरीका बताऊंगा कि किस प्रकार से आप डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको आ जाना है UIDAI के मुख्य साइट के ऊपर। दोस्तों, यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखोगे तभी आपको पता लगेगा कि आप आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ कैसे चेंज कर सकते हो। तो आपको जैसे ही आप इस साइट के ऊपर आओगे तो यहाँ माई आधार पर आना है और माई आधार पर आने के बाद में अपडेट your address है। दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ अभी अपडेट your address ही दिखा रहा है, तो कैसे आप डेट ऑफ बर्थ चेंज करोगे तो उसका तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ, मैं आपको चेंज करके भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों, ये साइट यहाँ पर ओपन हो चुकी है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि name, date of birth, gender और address एंड लैंग्वेज, इसमें आप चेंज कर सकते हो। तो कैसे चेंज करनी है वो सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अब आपको यहाँ पर प्रोसीड टू अपडेट आधार, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप अपना जो बारह अंकों का आधार नंबर है वो आप यहाँ पर लगा दोगे। तो मैं यहाँ पर जो आधार अपडेट करना है वो लगा देता हूँ। तो दोस्तों, इसके बाद में आपको यहाँ पर कैप्चा फिल करना है और इसके बाद में कैप्चा फिल करने के बाद में सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, एक बात ध्यान रखें कि अभी जिनके आधार में फ़ोन नंबर जुड़ा हुआ है उनकी ही डेट ऑफ बर्थ आप चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको आपके मोबाइल नंबर पर आया हुआ जो ओटीपी है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पर जो ओटीपी आया है उसे एंटर कर देता हूँ। इसके बाद में आपको लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, अब आप देख सकते हो कि यहाँ आ गया कि अपडेट डेमोग्राफिक डेटा, यानी अब आप डेमोग्राफिक डेटा अपडेट कर सकते हो। पहले यहाँ पर address ही आप अपडेट कर सकते थे, लेकिन अब डेमोग्राफिक अपडेट भी आप इसमें कर सकते हो। तो दोस्तों, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो भी चीज़ आपको अपडेट करनी हो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो आपको इनमें से जो भी आपको सिलेक्ट करना है जिसमें आप करेक्शन करना चाहते हो, तो उसको आप सेलेक्ट यहाँ से कर सकते हो। अभी आप मोबाइल नंबर और ईमेल address है वो चेंज नहीं कर सकते। इसके अलावा आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हो। नेम को तीन बार यानी तीन अटेम्प्ट आपके पास में हैं, तीन बार नेम चेंज कर सकते हो और Gender आप एक बार चेंज कर सकते हो, डेट ऑफ बर्थ आप एक बार चेंज कर सकते हो और address आप चेंज कर सकते हो जितनी बार हो सके। तो आपको यहाँ पर मैं सिर्फ डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहता हूँ, यानी जिसके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है सिर्फ सन लिखी हुई है तो वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर सिर्फ अपडेट जो डेट ऑफ बर्थ है वो अपडेट करना चाहता हूँ, बाकी सब कुछ इस मेरे आधार कार्ड में सारी चीज़ें बिल्कुल सही है, तो मैं इसे चेंज कर देता हूँ। और अब इसके बाद में दोस्तों आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है, यानी मैंने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर ली है और प्रोसीड बटन पर मैं क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन आपको पढ़नी है। सबसे पहले आपको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है वो देख लो कि आपको किस प्रकार से चेंज करना है। You have selected date of birth data field to update. We want to you to beware that you can update your name twice in life, यानी ज़िंदगी में आप एक दो बार ही नाम चेंज कर सकते हो, डेट ऑफ बर्थ एक बार चेंज कर सकते हो और Gender है वो भी आप एक बार चेंज कर सकते हो। इसके बाद में आप you can update your name if the change is minor and includes, यदि आपके नाम में कोई भी थोड़ी बहुत स्पेलिंग में गलत है तो आप वो चेंज कर सकते हो। स्पेल करेक्शन फोनेटिकली सेम, यानी फोनेटिकली सेम है तो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। तो इसके बाद में आपको यहाँ यस बटन पर क्लिक करना है और प्रोसीड बटन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इसके बाद में आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ कंप्लीटली यहाँ से सिलेक्ट करके लिखनी है इस कैलेंडर से। तो मैं यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है वो सिलेक्ट कर देता हूँ। आप इस कैलेंडर को ऊपर ले जा सकते हो। इसके बाद में आपको जो महीना है वो सिलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको जो तारीख है वो आपको सिलेक्ट करनी है। और इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स है वो लगानी है, यानी आप दो एम बी तक के डॉक्यूमेंट्स इसमें लगा सकते हो, जेपीजी फाइल या पीएनजी या पीडीएफ है, जो भी आप लगाना चाहते हो वो यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे। यानी इनमें से कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको लगाना है वो सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी है। एसएसएलसी बुक या सर्टिफिकेट है या पासपोर्ट या birth certificate, birth certificate of of date of birth issued by group a gazetted officer on letter head, या आप पैन कार्ड लगा सकते हो, मार्कशीट भी लगा सकते हो, गवर्नमेंट फोटो आईडी भी लगा सकते हो। ये सारी चीज़ें आप इनमें से कोई भी लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पर मार्कशीट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में यहाँ पर अपलोड है डॉक्यूमेंट्स पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके कंप्यूटर में जहां पर सेव की हुई फाइल है वो आप यहां से सिलेक्ट करके और इसे अपडेट कर दोगे।
तो ये मार्कशीट मेरे पास में है सौ के बी की, तो मैं इसको अपडेट कर देता हूँ। यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल से दिखा दी गई है कि आपने मार्कशीट जो सिलेक्ट की है। तो दोस्तों इसके बाद में आपको नीचे आना है और प्रीव्यू बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही प्रीव्यू पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। एक बात ध्यान रखें दोस्तों कि यहाँ पर जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करो वो जेपीजी में होना चाहिए, पी पीडीएफ में ये जो फॉर्मेट है वो ले नहीं रहा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर जेपीजी में लगा दिया है। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर कैप्चा फिल कर देना है। आपके सामने जिस जैसे ही ये आ जाए तो आपको यहाँ पर फिर से कैप्चा फिल करना है और कैप्चा फिल करने के बाद में सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब आपके पास में फिर से एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर। तो मेरे पास में ओटीपी आ चुका है और इसके बाद में आपको यहाँ पर I hereby confirm that I have read the instruction, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और मेक ए पेमेंट पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इसका जो करेक्शन का चार्ज है वो पचास रुपये है, तो आप यहाँ पर पचास रुपये का भुगतान है वो कर दोगे क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से। तो मैं यहाँ पर जो भुगतान है वो कर देता हूँ और सिक्योरिटी रीजन के कारण मैं आपको ये जो पेमेंट है वो दिखा नहीं रहा हूँ। दोस्तों जैसे ही आप कार्ड की पूरी डिटेल डाल देते हो तो यहाँ पर आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देना है और प्रोसीड बटन पर क्लिक करने के बाद में आपका जो मोबाइल है उसके ऊपर फिर से एक ओटीपी आएगा और आपको वो ओटीपी डाल करके सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट कर दोगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक रिसिप्ट आ जाएगी, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इस रिसिप्ट को यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है। इस प्रकार से दोस्तों आप किसी भी आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो डेमोग्राफिक अपडेशन है वो कर सकते हो, जैसे नाम में या डेट ऑफ बर्थ में, लिंग में या address में या आप भाषा में भी चेंज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखना। यदि दोस्तों चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबा लेना ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यानी दोस्तों आपको जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये बेल का आइकन इस प्रकार से हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।